हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में save करना। हम यूट्यूब से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करके Pendrive में कैसे save कर सकते हैं, यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में कैसे save होता है, हम यूट्यूब से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करके Pendrive में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में save करने की पूरी सेटिंग बताने वाला हूं, तो वीडियो पूरा देखना। चलो दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। आज इस वीडियो में मैं आपको यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में save करना सिखा देता हूं। दोस्तों अभी मेरे हाथ में देख सकते हैं, एक है सोलह जीबी का Pendrive और दूसरा है दोस्तों ओटीजी सॉकेट। आपको क्या करना है दोस्तों, एक मोबाइल की दुकान पर जाना है और इस तरह का एक ओटीजी सॉकेट आपको मोबाइल की दुकान से खरीदना है। इस ओटीजी सॉकेट का दोस्तों आपको पंद्रह से बीस रुपये लगेगा। तो आपको दोस्तों इसको मोबाइल की दुकान से लेकर आना है। लेकर आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस Pendrive को इस ओटीजी सॉकेट में लगाना है, यानी दोस्तों इस Pendrive को इस ओटीजी सॉकेट से कनेक्ट करना है। कुछ इस तरह से दोस्तों इस ओटीजी सॉकेट में आपको Pendrive को लगा देना है, यानी दोस्तों इस तरह से आपको Pendrive को इस ओटीजी सॉकेट से कनेक्ट करना है। तो मैंने यहाँ पे दोस्तों कनेक्ट कर दिया है। दोस्तों अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल से Pendrive को कनेक्ट करना है, यानी दोस्तों Pendrive को अपने मोबाइल में लगाना है। आप यहाँ पर फोटो देख सकते हैं, इस फोटो में जैसे दोस्तों Pendrive को कनेक्ट किया हुआ है, इसी तरह दोस्तों आपको ओटीजी सॉकेट को अपने मोबाइल के चार्जिंग सॉकेट में लगाना है। इस तरह से दोस्तों आप Pendrive को मोबाइल में लगा देना। अब दोस्तों मैं आ गया हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद दोस्तों मैं मेरी Pendrive को मोबाइल से कनेक्ट कर देता हूँ, यानी दोस्तों Pendrive को मेरे मोबाइल में लगा देता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप Pendrive को मोबाइल से कनेक्ट करोगे, आपकी Pendrive कनेक्ट होने के बाद आपको नोटिफिकेशन दिखाई देगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरी Pendrive मोबाइल से कनेक्ट हो चुकी है। कनेक्ट होने के बाद दोस्तों आप ऊपर मोबाइल के नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, तो यहाँ पर यहाँ पर भी दोस्तों नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है, यानी दोस्तों मेरी Pendrive मोबाइल से कनेक्ट हो चुकी है। Pendrive मोबाइल से कनेक्ट होने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अपने मोबाइल में यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको ऊपर दिखाई देगा आपके यूट्यूब चैनल का लोगो। जो आपने यूट्यूब चैनल पर लोगो लगाया वो आपको ऊपर दिखाई देगा। इस लोगो पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। यूट्यूब चैनल के लोगो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा सेटिंग का लोगो। आपको यहाँ पर दोस्तों सेटिंग के लोगो पे क्लिक करना है। सेटिंग के लोगो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा डाउनलोड का ऑप्शन। आपको यहाँ पे दोस्तों डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर दिखाई देगा डाउनलोड क्वालिटी का ऑप्शन। आपको दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड क्वालिटी पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी वीडियो की क्वालिटी यहाँ पे दिखाई देगी। आप यूट्यूब से किस क्वालिटी में वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में save करना चाहते हैं, आप यहाँ से दोस्तों वीडियो की क्वालिटी सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। अब यहाँ से दोस्तों मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा डाउनलोड ओवर वाईफाई ओनली। इसको दोस्तों आपको क्लिक करके बंद कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने इस ऑप्शन को बंद कर दिया है। बंद करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपने जो मोबाइल से Pendrive कनेक्ट किया है वो आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगी। आपने कितनी जीबी की Pendrive मोबाइल में लगाई है, कितनी जीबी आपकी मोबाइल की Pendrive खाली है, वो दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगी। अभी दोस्तों यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है, कुछ समय दोस्तों बाद आप यहाँ पे चेक कर लेना। अब दोस्तों मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ।
बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जिस वीडियो को आप यूट्यूब से Pendrive में डाउनलोड करके सेव करना चाहते हैं, यानी दोस्तों जिस youtube video को आप डाउनलोड करके Pendrive में save करना चाहते हैं उस वीडियो को यहाँ पे प्ले करना है। यानी दोस्तों उस वीडियो को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने वीडियो यहाँ पे एक प्ले कर लिया है। मान लो दोस्तों मुझे इस वीडियो को डाउनलोड करके Pendrive में save करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, वीडियो के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का। आपको यहाँ पे दोस्तों वीडियो के नीचे डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपकी वीडियो की क्वालिटी दिखाई देगी। तो यहाँ पे दोस्तों आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ से वीडियो की क्वालिटी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप किस क्वालिटी में वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे सेलेक्ट किया हुआ है मीडियम तीन सौ साठ पी। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों क्वालिटी सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगा डाउनलोड का ऑप्शन। आपको यहाँ पे दोस्तों नीचे डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका वीडियो वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मेरा ये वीडियो दोस्तों Pendrive में डाउनलोड हो चुका है, यानी दोस्तों यह वीडियो यूट्यूब से डाउनलोड होकर Pendrive में सेव हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों यह वीडियो कहाँ पर सेव हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको नीचे दिखाई देगा लाइब्रेरी का ऑप्शन। आपको यहाँ पे दोस्तों लाइब्रेरी पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा डाउनलोड का ऑप्शन। आपको यहाँ पे दोस्तों डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो वीडियो मैंने अभी डाउनलोड किया था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब ये वीडियो दोस्तों मोबाइल में डाउनलोड नहीं हुआ है, मेरी Pendrive में दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। यानी दोस्तों यूट्यूब से ये वीडियो डाउनलोड होकर Pendrive में सेव हो चुका है। इस तरह से दोस्तों आप यूट्यूब से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करके Pendrive में ट्रांसफर कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप यूट्यूब से किसी भी वीडियो को डाउनलोड करके Pendrive में सेव कर सकते हैं। यही दोस्तों एक तरीका है। अब इस वीडियो को दोस्तों आप बिना इंटरनेट के देख सकते हैं। प्रूफ के लिए दोस्तों मैं यूट्यूब से बाहर आ जाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने यूट्यूब से बाहर आ चुका हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं मेरे मोबाइल में इंटरनेट बंद कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इंटरनेट बंद कर दिया है। इसके बाद दोस्तों मैं मेरे मोबाइल में फिर से यहाँ पे यूट्यूब ओपन करता हूँ। यूट्यूब ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वो वीडियो आपको ऊपर दिखाई दे रहा है जो मैंने आपके सामने अभी डाउनलोड करके Pendrive में सेव किया था। इसको क्लिक करके दोस्तों मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यह वीडियो बिना इंटरनेट के यहाँ पे चल रहा है। यानी दोस्तों मेरे मोबाइल में इंटरनेट ऑफ है, फिर भी यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों वीडियो यहाँ पे प्ले हो रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे वीडियो को Pendrive में सेव कर सकते हैं। यानी दोस्तों इस तरह से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में ट्रांसफर कर सकते हैं और इसके बाद आप Pendrive को मोबाइल से कनेक्ट करके बिना इंटरनेट के वीडियो देख सकते हैं कभी भी। तो यही दोस्तों एक तरीका है यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड करके Pendrive में सेव करने का। पूरा तरीका दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए तो वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करने के साथ ही दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरे youtube video के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। साथ में दोस्तों मुझे आप Instagram पर फॉलो कर लो, मेरे Instagram अकाउंट का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं मिलता हूं दोस्तों इसके अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय दोस्तों।